दोस्तों, एक बड़ा ही चौंकाने वाला मामला सामने आया है। यूपी के मुख्यमंत्री yogi adityanath के आवास पर एक महिला पहुंची है जिसका नाम है hema saxena। वो दावा कर रही है कि वो yogi adityanath की प्रेमिका है। जी हाँ दोस्तों, वो अपने हाथ में एक Love Letter लेकर के पहुंची है जिसे एक डिप्टी सीएम और एक सीएम हाउस में उसने दिया है। उसे उसने इस Love Letter को सार्वजनिक भी किया है। आइए हम आपको पूरी जानकारी देते हैं, पूरी न्यूज़ सुनाते हैं कि आखिर क्या है पूरा मामला। देखिए एक न्यूज़पेपर में छपी हुई खबर जिसमें यह दावा किया गया है कि yogi adityanath की प्रेमिका सीएम आवास पहुंची है, जिस वजह से अपने हाथ में एक लेटर लेकर के, जिस वजह से सीएम आवास में खलबली मची हुई है। देखिए आपको सुनाते हैं हम पूरी न्यूज़। दोस्तों ये है वो पूरी न्यूज़ जिसमें लिखा हुआ है, हेडिंग दी हुई है, सीएम आवास पहुंची yogi की प्रेम दीवानी। मतलब इसमें दावा किया दावा किया है इस महिला ने कि वो सीएम योगी, yogi adityanath की प्रेमिका है। इसमें लिखा हुआ, हाथ में Love Letter लेकर मुख्यमंत्री से मिलने की जिद पर अड़ी। आज समाचार कानपुर 6 जून। लखनऊ का मुख्यमंत्री निवास ब्रह्मचारी के आश्रम से कमतर नहीं आंका जाता है, पर यह क्या yogi adityanath से प्रेम का इजहार करने शहर की एक तलाकशुदा युवती है, वहाँ जादम की है। इतना ही नहीं, युवती ने, युवती ने yogi को लेके प्रेम पत्र को सार्वजनिक करने में भी रत्ती भर हिचकिचाहट महसूस नहीं की। प्रत्युत दृढ़ता के साथ उसकी प्रति भी डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य को भी दिखाई। दावे चौंकाने वाले, झूठ पर जेल जाने को भी तैयार। जी हाँ दोस्तों, युवती yogi के इकरार व इनकार को लेकर उनसे मिलने पर अड़ी रही। इस घटना से पूरे सीएम आवास में अफरा तफरी फैल गई। इस तरह की यह अनूठी घटना है जब कोई सत्ता की चौखट पर बिना डरे उसके मुखिया से खुलेआम प्रेम का इजहार करे। शहर के नवाबगंज की hema saxena ने दावा किया है कि वह गोरखपुर के गोरखनाथ मंदिर में अपनी समस्या को लेकर गई थी, तभी उसको प्रदेश के मुखिया से प्रेम हो गया। उसका कहना है कि सीएम एक बार उससे मिले थे। उसने प्रेम पत्र में लिखी बातों को साफ करने की भी बात कही। दावा किया, यदि मेरी बात गलत हो तो yogi मुझे जेल भिजवा दें। इस तरह का दावा भी उस महिला के द्वारा किया गया है। Hema जब लखनऊ स्थित सीएम आवास पहुंची तो हाथ में थामे पत्र में उसने सीएम के लिए अपने दिल की बातें लिखी थी। उसके Love Letter लेकर पहुंचने पर मुख्यमंत्री निवास में हड़कंप मच गया। Hema ने बताया कि जब वह सूबे के मुखिया yogi adityanath को बहुत प्यार करती है और वह उनके बिना नहीं रह सकती। एक साल से लगातार वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग पर सीएम से प्यार की बातें करने का दावा भी इस महिला ने किया है। <clears throat> गोरखनाथ मंदिर में हुई थी Hema की पहली मुलाकात। Hema का कहना है कि एक साल से मोहब्बत का सिलसिला चल रहा है। हालांकि पहले नज़र में हुए प्यार का उस समय उसने इजहार नहीं किया था। उसका कहना है कि सीएम एक बार सामने आकर कह दे कि वे वह जीवन भर साथ निभाएंगे या नहीं। उसने यह भी दावा किया, यदि Love Letter में लिखी बातें गलत हो तो वो मुझे जेल भी भिजवा सकते हैं। Hema ने कहा कि डिप्टी सीएम के बाद Love Letter की दूसरी कॉपी सीएम आवास के स्वागत कक्ष में स्टाफ को दी है। उन्होंने स्टाफ ने भरोसा भी दिलाया है कि समय मिलने पर वह सीएम से भेंट भी करवाएंगे। बताया गया कि Hema का तीन साल पहले तलाक हो चुका है और वह परिवार से अलग नवाबगंज में रहती है। जी हाँ दोस्तों, यही वो महिला है जिसका नाम है hema saxena. उसने बड़ा ही दावा मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ पर किया है, उनकी प्रेमिका होना का होने का दावा किया है। ये एक योगी adityanath जी को बदनाम करने की साजिश है या वाकई ऐसा कोई मैटर है, इसमें थोड़ा भर भी कोई रियलिटी है या नहीं, इसका खुलासा तो yogi adityanath ही कर सकते हैं। फिलहाल इसके संबंध में ज़्यादा जानकारी हमें नहीं मिली है। ये जो न्यूज़ छपी है उस हिसाब से Love Letter लेकर के ये जो hema saxena नाम की महिला है ये पहुंच चुकी है सीएम आवास, और सीएम आवास पर इसके पहुंचने से खलबले भी वहां मच चुकी है। ठीक है दोस्तों, तो इस तरह की नई इस तरह की नई नई अच्छी खबरें प्राप्त करने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके पास वाला बेल आइकन है वो ज़रूर दबा लें। हमारी ये वीडियो आपको पसंद आई है तो लाइक करें, अगर आपको पसंद नहीं आई है तो डिसलाइक करें। आपके द्वारा इस वीडियो को किया गया एक लाइक हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है, इसलिए वीडियो को लाइक करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। मिलते हैं अगली नई वीडियो, नई अपडेट, नई न्यूज़, नई योजना के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।